हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने channel MGM career institute में। तो स्टूडेंट्स, हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पढ़ रहे थे, उसमें आज हम ELECTROLYSIS के बारे में पढ़ेंगे और कुछ डिफरेंट टाइप के सेल्स के बारे में पढ़ेंगे। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारे डेली लाइव लेक्चर्स का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। ओके स्टूडेंट्स, तो आइए MGM CAREER INSTITUTE में हम बात करते हैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री की, जो आज का हमारा चैप्टर है और उसमें जो आज का हमारा टॉपिक है फर्स्ट वो है पार्ट थ्री ELECTROLYSIS. तो ELECTROLYSIS क्या होता है? ELECTROLYSIS वो प्रोसेस होता है जिसमें कोई इलेक्ट्रोलाइट डिकम्पोज होता है अपने आयंस में, उसके एक्वस सॉल्यूशन में जो आयंस होते हैं उसमें जब हम उसमें इलेक्ट्रिसिटी पास कर देते हैं तो, ठीक है। तो the process of decomposition of an electrolyte when electricity is passed through its aqueous solution or non-molten state called ELECTROLYSIS, ठीक है। और जिस डिवाइस में ये होता है उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। क्या बोलते हैं उसको? इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, ठीक है। अब ELECTROLYSIS होता कैसे है, जैसे कि आपको एक यहाँ पे डायग्राम दिखाई दे रहा होगा, मैंने एक कंटेनर लिया हुआ है, ठीक है। इस कंटेनर में इलेक्ट्रोलाइट भरा होता है। अब सपोज इसमें NaCl इलेक्ट्रोलाइट मैंने लिया है, NaCl इलेक्ट्रोलाइट लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे Na प्लस और Cl माइनस मेरे पास आयन होंगे दो, ठीक। इसको एक बैटरी से, इन दोनों इलेक्ट्रोड को बैटरी से जोड़ दिया, ये पॉजिटिव सिरा है, पॉजिटिव सिरा एनोड कहलाता है, नेगेटिव सिरा कैथोड कहलाता है। तो जो नेगेटिव इलेक्ट्रोड होगा उसके पास कौन से आयन जाएँगे? पॉजिटिव आयन जाएँगे। और जो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होगा उसके पास कौन से जाएँगे? नेगेटिव आयन जाएँगे। तो इस प्रोसेस को, ये जो आयन में ब्रेक हो गया इलेक्ट्रिसिटी पास होने की वजह से, जो सॉल्यूशन था NaCl का वो आयन में ब्रेक हो गया, उसको बोलते हैं क्या? ELECTROLYSIS. ELECTROLYSIS में मैंने अगेन दो इलेक्ट्रोड होते हैं अपने पास, कैथोड and anode. Cathode negative electrode, anode positive electrode. तो जो पॉजिटिव आयन होंगे वो कैथोड की तरफ जाएँगे और जो नेगेटिव आयन होंगे वो एनोड की तरफ जाएँगे। और कैथोड पे हमेशा क्या होता है? रिडक्शन, और एनोड पे हमेशा क्या होता है? ऑक्सीडेशन, चाहे कोई सा भी सेल हो, इलेक्ट्रोलाइटिक या इलेक्ट्रोकेमिकल सेल हो। इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के लिए जो डेल जी होता है, fix, Gibbs free energy change होता है, वो पॉजिटिव होता है, नॉन स्पॉन्टेनियस रेडॉक्स रिएक्शन होगी इसके अंदर क्योंकि ये पॉजिटिव होता है। और इसमें होता क्या है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है, ठीक। अब जो ELECTROLYSIS है वो किन किन बातों पर, जो प्रोडक्ट हैं वो किन किन बातों पर डिपेंड करते हैं वो हम देख लेते हैं यहाँ पे। उसमें फर्स्ट पॉइंट है nature of electrolyte. Electrolyte strong electrolyte है या वीक इलेक्ट्रोलाइट है, इस बात पे डिपेंड करेगा। दूसरा है इलेक्ट्रोड के नेचर पे। इलेक्ट्रोड जो है नॉन रिएक्टिव इलेक्ट्रोड ले रखे हैं हमने, जो कि ऑक्सीडेशन रिडक्शन में पार्ट नहीं लेते हैं, और रिएक्टिव इलेक्ट्रोड जो कि ऑक्सीडेशन रिडक्शन में पार्ट लेते हैं। तो इन दा-, दोनों बातों पर भी प्रोडक्ट निर्भर करते हैं। नेक्स्ट आता है सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन पे, कितने कंसंट्रेशन का हमने सॉल्यूशन लिया हुआ है उस कंटेनर के अंदर, ठीक है। और दूसरा जो गैसेज होता है उनका ओवर पोटेंशियल, इसकी वजह से भी प्रोडक्ट डिफर करते हैं, ठीक है।
अब देखते हैं अपन ELECTROLYSIS. तो डिफरेंट डिफरेंट अपने पास ELECTROLYSIS है जिसके प्रोडक्ट हमसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले उसमें आता है ELECTROLYSIS ऑफ फ्यूज्ड और मॉल्टन, जिसको बोल सकते हैं NaCl using platinum electrode. Platinum क्या है, एक इनर्ट इलेक्ट्रोड है, नॉन रिएक्टिव इलेक्ट्रोड है, ठीक है, नॉन रिएक्टिव इलेक्ट्रोड है ये, ठीक है। फ्यूज्ड और मॉल्टन NaCl का मतलब है इसमें केवल NaCl है, NaCl को मैं गर्म कर करके लिक्विड स्टेट में पहुंचा दूं, इसको बोलते हैं फ्यूज्ड और मॉल्टन NaCl। तो हमारे पास कैथोड और एनोड दो इलेक्ट्रोड हैं, तो कैथोड क्या होता है, नेगेटिव इलेक्ट्रोड, एनोड क्या होता है, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड। मॉल्टन है तो इसमें क्या होगा, Na plus होगा और Cl minus होगा, तो इसमें तो कोई, कोई बहुत दिक्कत वाली बात ही नहीं है। कैथोड पे किसकी रिएक्शन होगी, Na plus की, और कैथोड पे क्या होता है, रिडक्शन, तो Na plus किस में चला जाएगा, Na में, और जो एनोड है उस पर ऑक्सीडेशन, तो Cl minus जो चला जाएगा Cl2 में। इन इसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि मेरे को कंप्लीट सेल रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन नहीं दिखते हैं, तो ये जो इलेक्ट्रॉन है यहाँ से ये कैंसिल हो जाएंगे और हमारे पास ये कंप्लीट सेल रिएक्शन आ जाएगी। कौन सी पोजीशन में, फ्यूज्ड NaCl का ELECTROLYSIS हम जब करवाएंगे तो ये हमें प्राप्त होगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है aqueous NaCl using platinum electrode. Aqueous NaCl, तो एक्वस NaCl का मतलब है हमारे पास Na plus और Cl minus तो है ही सही सॉल्यूशन में, एक्वस है तो हमारे पास दो आयन और होंगे, H plus and O H minus ion, ठीक है। अब ये नेगेटिव इलेक्ट्रोड है तो Na plus और H plus में से कैथोड है ये नेगेटिव इलेक्ट्रोड, तो कैथोड पे क्या होता है, रिडक्शन होता है। तो जिसका इन दोनों में से एस आर पी ज़्यादा होगा, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होगा, उसी की रिएक्शन कैथोड पे होगी। और हमें पता है कि जो H plus है उसका S R P Na plus से क्या होता है, ज़्यादा होता है। कहाँ से हमें पता लगा, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से। तो कैथोड पे रिएक्शन किसकी होगी, हाइड्रोजन की। और एनोड पे, एनोड पे क्या था, ऑक्सीडेशन। तो अब एस ओ पी देखेंगे हम, तो एस ओ पी का यहाँ पे एक ऑर्डर लिखा हुआ है, ये आपको याद रख लेना है, ठीक है। एफ माइनस का सबसे कम, then S F four two minus, then N O three minus, then O H minus, C L minus, P R minus, I minus. तो अभी हमारे पास दो आयन है, कौन कौन से, O H minus and C L minus. Reaction किसकी होगी यहाँ पे, सी एल माइनस की होगी, सी एल माइनस का एस ओ पी क्या है, तो एनोड पे रिएक्शन किसकी हो रही है, सी एल माइनस की। तो हमसे पूछा जाता है कि एनोड और कैथोड पे जो प्रोडक्ट है तो वो क्या मिलेंगे, तो यहाँ पे प्रोडक्ट मुझे मिल रहा है एच टू और यहाँ मिल रहा है मुझे सी एल टू, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आएगा ELECTROLYSIS of aqueous C U S O four using platinum electrode. तो again C U S O four है तो copper plus two and S O four two minus, और दो आयन और होंगे H plus and O H minus ion. तो इन दोनों में जिसका भी रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होगा उसकी रिएक्शन होगी। तो हमें पता है कि कॉपर प्लस टू का ज़्यादा होता है तो कॉपर प्लस टू की रिएक्शन होगी किस पे, एनोड पे। और कैथोड पे किसका रिएक्शन होगा, S O four two minus और ओ एच माइनस में से ओ एच माइनस का ज़्यादा होता है तो ओ एच माइनस का होगा। तो हमें प्रोडक्ट जो मिलेंगे वो मिलेंगे ओ टू और कॉपर सॉलिड, ठीक है, O two gas and copper solid, ठीक। नेक्स्ट आता है, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ELECTROLYSIS of very dilute aqueous NaCl using platinum electrode. Very dilute का मतलब है कि यहाँ पे जो H plus और O H minus ion की कंसंट्रेशन है, मतलब एच टू ओ जो है ज़्यादा अमाउंट में मिलाया हुआ है, ठीक।
तो अगेन एक्वास NaCl तो Na plus और H plus में तो H plus की होगी, ये तो समझ में आ गया क्योंकि इसके एस आर पी ज़्यादा है। तो यहाँ पे एनोड पे एनोड पे किसकी रिएक्शन होगी? H plus पे। अब कैथोड पे देखते हैं C L minus O H minus. अब हमें पता है कि ओ एच माइनस की कंसनट्रेशन क्या है, ज़्यादा है। तो सी एल माइनस आयन की कम कंसनट्रेशन पर जिस charge potential O H minus से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, लेकिन नहीं हो रहा है तो किसकी रिएक्शन हो जाएगी? ओ एच माइनस की। तो ओ एच माइनस जो है ओ टू में कन्वर्ट हो जाएगा, तो हमारे पास जो प्रोडक्ट मिलेंगे वो ओ टू गैस और एच टू गैस मिलेंगे। तो इसमें हमें प्रोडक्ट याद रखने हैं और क्यों आ रहा है वो भी मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट है electrolysis of aqueous N A C L using mercury electrode. अब मरकरी जो होता है रिएक्टिव इलेक्ट्रोड होता है, ठीक है, मरकरी क्या है? रिएक्टिव इलेक्ट्रोड है। तो देखो मरकरी इलेक्ट्रोड, और ये मैंने कहाँ पे लिया हुआ है? ये कैथोड पे लिया हुआ है, ठीक है। तो देखो कैथोड पे लिया हुआ है। अब हमारे पास कैथोड पे तीन आयन है, N A plus, H plus, H G plus. तो और एनोड पे मेरे पास C L minus, O H minus. तो इसमें तो कुछ दोहराई नहीं है कि किसकी रिएक्शन होगी सी एल माइनस की, क्योंकि एस ओ पी किसका ज़्यादा होता है? सी एल माइनस का ओ एच माइनस से ज़्यादा होता है। और यहाँ पे जो एन ए प्लस और एच जी है, ये दोनों मिलके क्या बना लेंगे? N A H G sodium amalgam बना लेंगे। सोडियम अमलगम आगे एच टू से रिएक्ट करके two N A H two H G और एच टू गैस यहाँ पे बाहर निकालेगा। तो दोनों जगह पे यहाँ पे भी क्या होगा, सी एल टू और यहाँ पे भी क्या होगा, एच टू गैस बाहर निकलेगी। ये रिएक्शन किसकी हो रही है? एनोड की, और रिएक्शन किसकी हो रही है? कैथोड की, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं electrolysis of H two S O four using platinum electrode. H two S O four है, ये क्या है? एसिडिक फॉर्म में है, मतलब एसिडिक सॉल्यूशन होगा अपने हमारे पास। तो कैथोड पे तो ऑब्वियसली किसकी रिएक्शन होगी, एच प्लस से एच टू जाएगा, और एनोड पे S O four two minus से S two O eight two minus, ये रिएक्शन भी पॉसिबल है, और एक दूसरी रिएक्शन ओ एच माइनस से जो ओ टू है वो भी पॉसिबल है। तो ये दोनों रिएक्शन एनोड पे कब कब होती है? जब हम H two S O four की लोअर कंसनट्रेशन लेंगे, मतलब वेरी डाइल्यूट नहीं लेंगे, लोअर कंसनट्रेशन लेंगे, तो हमारे पास ओ एच माइनस की कंसनट्रे ओ एच माइनस की क्या होगी, रिएक्शन होगी, क्योंकि इस टाइम पे ओ एच माइनस का जो एस ओ पी है वो ज़्यादा हो जाएगा, और हायर कंसनट्रेशन पे S O four two minus ज़्यादा रहेगा तो S O four two minus S two eight two minus में कन्वर्ट हो जाएगा, तो हायर कंसनट्रेशन पे ये वाली रिएक्शन पॉसिबल होगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है अपने पास Faraday law of electrolysis. Electrolysis में फैराडे लॉ क्या काम करते हैं वो देखते हैं। फर्स्ट लॉ, फर्स्ट लॉ क्या कहता है कि जब हम ELECTROLYSIS करवाते हैं, ELECTROLYSIS करवाते हैं तो उसमें जो ए, किसी एक इलेक्ट्रोड पे जो भी मेटल होते हैं उनका डिपॉजिट होता है या और दूसरे इलेक्ट्रोड पे जो मेटल है वो लिबरेट होता है, ठीक है। तो जो क्वांटिटी है वो किसके प्रोपोर्शनल होती है, वो क्वांटिटी उस सेल के अंदर जो भी चार्ज, जो भी आवेश, जो भी चार्ज पास हो रहा है उस इलेक्ट्रोलाइट के अंदर, उस सेल के अंदर, उसके प्रोपोर्शनल होती है। मतलब when electricity is passed through electrolyte, the amount of substance deposited and liberated at, at electrode, electrode का मतलब कैथोड एनोड दोनों है, वो किसके प्रोपोर्शनल होता है, proportional to the quantity of charge pass through electrolyte. मतलब जो अमाउंट है डब्ल्यू वो प्रोपोर्शनल टू है उस सेल के अंदर जो भी चार्ज फ्लो हो रहा है उसके प्रोपोर्शनल है, ठीक है। और चार्ज Q equals to होता है करंट इंटू टाइम सेकेंड में, तो Q की जगह पे मैं I T भी लिख सकता हूँ। जब प्रोपोर्शनल का साइन हटाऊंगा तो एक कांस्टेंट आएगा जिसको हम Z से डिनोट कर रहे हैं, और ये Z इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंस। क्या बोलते हैं इसको? इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंस। अब ये क्या होता है, अगर जो चार्ज है वो एक कूलाम हम इसमें पास करें या फिर एक एम्पियर की जो इलेक्ट्रिसिटी है एक सेकंड के लिए मैं फ्लो करवाऊं, तो जो मास डिपॉजिट और लिबरेट होगा वो किसके बराबर होगा? इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंस के बराबर। मतलब यहाँ आई और टी की वैल्यू अगर मैं वन रख दूँ तो डब्ल्यू की वैल्यू जेड के बराबर आ जाएगी। अब जेड की वैल्यू निकालते हैं। एक फैराडे चार्ज मतलब nine six five double zero coulomb charge को डिस्चार्ज करने के लिए जो वेट होता है उसको मैं इक्विवेलेंट वेट बोलता हूँ, ठीक है। तो एक कूलाम चार्ज को जो एक कूलाम चार्ज को डिस्चार्ज करने के लिए वेट होगा वो क्या होगा? E upon nine six five double zero. तो एक कूलाम चार्ज को जो डिपॉजिट करने वाला वेट है वो किसके बराबर है? यहाँ हमने देखा डब्ल्यू जो है जेड के बराबर है, तो ये जो E upon nine six five double zero जो वैल्यू आई है किसकी आ गई? जेड की वैल्यू आ जाएगी। अब W equals to Z I T में इसकी वैल्यू को मैं पुट कर दूंगा और इसको थोड़ा सा अरेंज कर दूंगा तो W upon E equals to I T upon nine six five double zero, ये फैराडे का फर्स्ट लॉ है, जहाँ पे डब्ल्यू अपॉन ई क्या होता है? इक्विवेलेंट के बराबर होता है, और यही नंबर ऑफ फैराडे को हमें बताता है, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई। नेक्स्ट है, अगर Q equals to I T मतलब जो हम चार्ज फ्लो कर रहे हैं वो कांस्टेंट है, मतलब उसमें जो I और T है वो भी क्या है, कांस्टेंट है, तो W की वैल्यू E के प्रोपोर्शनल हो जाएगी। तो W upon E, यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कि W upon E जो होता है कांस्टेंट, और यहीं से हमारा सेकंड लॉ शुरू होता है। सेकंड लॉ कुछ भी नहीं है, फर्स्ट लॉ को थोड़ा सा एक्सटेंड किया हुआ है। इसमें क्या बोला हुआ है, अगर same amount of charge different solutions of electrolyte में मैं पास करूँ तो जो अमाउंट होगा डिपॉजिटेड और जो लिबरेट हो रहा है इलेक्ट्रोड पे वो क्या होगा, वो रेशियो में होगा किसके, इक्विवेलेंट वेट के रेशियो में होगा, ठीक है। If same amount of charge is passed through different solution of electrolyte then amount of substance deposited and liberated on electrode will be in the ratio of their equivalent weight. में कहने का मतलब ये है कि जो अमाउंट का रेशियो अगर मैं लूँ दो डिफरेंट इलेक्ट्रोलाइट में, वो किसके बराबर होगा, उनके इक्विवेलेंट वेट के रेशियो के बराबर होगा, ठीक है। तो इनसे हम क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब इनसे रिलेटेड क्वेश्चन करके देखते हैं, जैसे कि फर्स्ट है calculate the weight of copper deposited when इतना coulomb of charge is pass through copper sulphate solution, और कॉपर का वेट दे रखा है अपने को। तो अगेन फर्स्ट लॉ लगाऊंगा इसमें, तो मैं W upon E equals to I into T upon nine six five double zero, ठीक है। तो W equals to weight निकालना है, तो W equals to I T into E upon nine six five double zero, ठीक है। I T, I T कितना दे रखा है अपने को, कितना चार्ज, टू इंटू टेन की पावर थ्री, तो टू इंटू टेन की power three into equivalent weight कितना होता है, सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है।
divide by two, ये तो हो गया इक्विवेलेंट वेट, एन फैक्टर से डिवाइड कर दिया into nine six five double zero two से मल्टीप्लाई होगा। तो ये इसको जब हम सॉल्व करूँगा तो ये हो जाएगा point six five eight gram. तो इस तरीके से मैं ये क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता हूँ। नेक्स्ट है how much current is necessary to produced oxygen gas at the rate of one M L per second at S T P. कितना करंट चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले वॉल्यूम ऑफ ओ टू हमें दे रखा है एक एम एल और टाइम दे रखा है हमें एक सेकेंड। तो यहाँ पे वही फॉर्मूला लगाऊंगा, W of O two equals to one into thirty two, one into thirty two, thirty two इसका वेट है, divide by two two four double zero, ये तो वेट आ गया। वन इंटू थर्टी टू क्या, divide by two two four double zero, एक एम एल है तो एक एम एल को जब मोल में कन्वर्ट करूँगा तो one divide by two two four double zero, ये तो हो गया mole, mole into molecular weight that is weight. तो वेट ऑफ ओ टू, अब इस वेट ऑफ ओ टू को किसका बराबर कर दूंगा, weight of O two equals to E of O two into I into T upon nine six five double zero के बराबर कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास सब वैल्यू है, ई ऑफ ओ टू जो है वो होता है एट, इक्विवेलेंट वेट कितना होता है ऑक्सीजन का एट। तो जहाँ पे आई की वैल्यू नहीं है बाकी सारी चीज़ें हैं, तो आई की वैल्यू जब मैं निकालूंगा तो वो आएगा seventeen point two three ampere, ये अपना आंसर निकल के आएगा, ठीक है। समझ में आ गया ये क्वेश्चन। तो इस तरीके से हम इन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। If cost of electricity producing X gram of aluminium is X rupees, then what is the cost of cost of electricity of producing X gram of magnesium. तो, तो कॉस्ट ऑफ डिपोजिशन होता है आयन का, cost of deposition, cost of deposition वो प्रोपोर्शनल टू होता है किसके, चार्ज के। जितना चार्ज फ्लो होगा उसी के हिसाब से कॉस्ट आएगी। और हमें पता है कि W इक्वल्स टू होता है E Q upon nine six five double zero, ये होता है। तो यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कि W M G upon W aluminium जो होगा वो किसके बराबर होगा, E M G upon Q M G magnesium के लिए जितना charge upon nine six five double zero तो कट जाएगा, ई एल्यूमिनियम और क्यू एल्यूमिनियम के बराबर, ठीक है। Again W of M G upon W of aluminium equals to E of magnesium upon E of aluminium, और चार्ज को किसके, यहाँ से मैं किसके बराबर, कॉस्ट ऑफ डिपोजिशन, तो कॉस्ट जो एम जी के लिए आ रही है डिवाइड बाय कॉस्ट जो किसके लिए आएगी, एल्यूमिनियम के लिए। इसको आगे सॉल्व करते हैं, W of M G X, और इसको भी मैं एक्स ही मान रहा हूँ, एल्यूमिनियम के लिए निकालना है हमें, ठीक है, एल्यूमिनियम के लिए दे रखा है सॉरी, और हमें मैग्नीशियम के लिए निकालना है, तो X upon X equals to, ये तो ट्वेंटी फोर बाई टू हो जाएगा, एम जी से एम जी प्लस टू, और ये हो जाएगा twenty seven by two into cost M G upon इसको एक्स मान लेते हैं, तो यहाँ से एक्स कोस्ट एम जी कितना आ जाएगा, पॉइंट में सेवन फाइव एक्स रुपीज़, ये अपना आंसर निकल के आएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a current of three ampere was passed, a current of three ampere was passed two hours through a solution of C S O four, three gram of copper plus two ion were discharge at cathode, then calculate current efficiency of the process. बहुत सिंपल क्वेश्चन है। W upon E equals to I into T upon nine six five double zero, इसको मल्टीप्लाई कर दो एफिशिएंसी से परसेंटेज में, तो एक्स बाय हंड्रेड हम कर देंगे यहाँ पे। ठीक है, तो जो एफिशिएंसी होगी इसको एफिशिएंसी बोल दें। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आई निकाल लेता हूँ, या फिर इस तरीके से ना करें, मैं आई निकालूँ, इसको हटा देते हैं, ये तरीका आपको समझ में नहीं आएगा। यहाँ पे सबसे पहले मैं आई निकाल लेता हूँ, तो डब्ल्यू थ्री ग्राम है, three equals to sixty three point five divide by two, ये तो इक्विवेलेंट वेट हो गया, इंटू I, T कितना है टू आवर्स, तो two into sixty into sixty divide by nine six five double zero, तो आई यहाँ से आ जाएगा अपने पास कितना, one point two six six ampere. अब एफिशिएंसी निकालनी है, तो पहले वाली कितनी थी, सॉरी यूज्ड कितनी हो गई अपने पास one point two six six, पहले वाली कितनी थी थ्री इंटू हंड्रेड, यहाँ से आ जाएगा ये forty two point two percent efficiency निकल के आ जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, aqueous solution of A U C L three, A G N O three and C U S O four are connected in series when three Faraday charge is passed, then calculate the ratio of moles of metal deposited on electrode. तो जो A U C L three है और ए जी एन ओ थ्री है और क्या है सी यू एस ओ फोर, तो ये मेटल कौन कौन से देंगे अपने पास, ये देगा मेरे को ए यू प्लस थ्री, ये देगा मुझे ए जी प्लस वन और ये देगा मुझे कॉपर प्लस टू। ठीक है, थ्री फैराडे चार्ज, तो जो चार्ज है वही इक्विवेलेंट को बताता है, तो यहाँ पे आएगा थ्री ग्राम इक्विवेलेंट, यहाँ पे भी थ्री ग्राम इक्विवेलेंट और यहाँ पे भी क्या आएगा थ्री ग्राम इक्विवेलेंट। ठीक है, वैलेंसी फैक्टर अगर मैं निकालूँ तो ग्राम इक्विवेलेंट को किससे डिवाइड कर दूंगा, इसके एन फैक्टर से थ्री, यहाँ पे थ्री बाय वन और यहाँ पे थ्री बाय टू। ठीक है, इसको और आगे हम सॉल्व करें वैलेंसी फैक्टर और सॉल्व करें तो ये हो जाएगा one raise to three raise to three by two, और आगे सॉल्व कर लूँगा तो वो हो जाएगा two raise to six raise to three, और जो वैलेंसी फैक्टर का रेशियो होगा वही क्या होगा, डिपोजिशन का रेशियो होगा, तो two raise to six raise to three यहाँ पे आंसर आ जाएगा अपने पास में। ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। नेक्स्ट अपन चलते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स की तरफ। हमारे पास दो तरह के सेल होते हैं, primary cell, secondary cell. Primary cell में जितने भी रिचार्जेबल सेल होंगे वो होंगे, और सॉरी नॉन रिचार्जेबल सेल होंगे वो होंगे, और सेकेंडरी सेल जो भी रिचार्जेबल सेल होंगे वो होंगे। इसके अंदर दो एग्जांपल है, लेक्लांसे सेल, मर्क्यूरी सेल। यहाँ पे lead storage cell, nickel iron, nickel cadmium और H two O two fuel cell ये है। इन सबको हम वन बाय वन, इसमें हमें केवल इनकी एनोड और कैथोड की रिएक्शन और इसमें इलेक्ट्रोलाइट क्या है और जनरली हमसे थोड़ी बहुत इनके वोल्टेज पूछ लेते हैं, तो वो देखना है। पहला है लेक्लांसी सेल। लेक्लांसी सेल में M N O two, N H four C L और Z N C L two, ये तो इलेक्ट्रोलाइट की तरह बिहेव करते हैं। एनोड पे रिएक्शन होती है जिंक की, जिंक प्लस टू में जाता है, और कैथोड पे ये वाली रिएक्शन होती है जहाँ पे एन एच थ्री बाहर निकलता है। ये जो एन एच थ्री गैस बाहर निकल रही है जिंक प्लस टू के साथ रिएक्ट करके इस तरह के कॉम्प्लेक्स बना लेती है और इसका जनरली वोल्टेज होता है one point one five volt. Next आता है मर्क्यूरी सेल। मर्क्यूरी सेल में जिंक एच जी जो है एनोड का बना होता है और मर्क्यूरी कैथोड का बना होता है। इलेक्ट्रोलाइट यहाँ पे के ओ एच होता है। एनोड की रिएक्शन ये वाली है, कैथोड की रिएक्शन ये वाली है। मैं इसलिए ये जल्दी जल्दी बता रहा हूँ क्योंकि ये ज़्यादा काम का नहीं है, ठीक है। लेकिन एनोड कैथोड की रिएक्शन हमसे पूछी जा सकती है, इसलिए ये यहाँ पे लिखी हुई है। जिंक टू ओ एच से रिएक्ट करके Z N O H two और दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकालेगा, वही दो इलेक्ट्रॉन कैथोड पे जाएंगे, H G O H two के साथ रिएक्ट करके एच जी और टू ओ एच माइनस बाहर निकालेगा और one point three five volt इसका जनरली क्या होता है, वोल्टेज होता है। नेक्स्ट आता है अपने पास सेकेंडरी सेल। सेकेंडरी सेल में लेड स्टोरेज बैटरी, इसका electrolyte three to forty percent H two S O four weight by weight होता है। एनोड पी बी का बना होता है, कैथोड पी बी ओ टू का। एनोड की रिएक्शन ये है, कैथोड की रिएक्शन ये, इन दोनों को ऐड कर दूंगा तो ये हमारे पास सेल रिएक्शन आती है जो हमें याद रखनी है। अगर ये सेल रिएक्शन फॉरवर्ड चल रही है तो डिस्चार्ज हो रहा है सेल, और अगर ये बैकवर्ड चल रही है तो फिर चार्ज हो रहा है सेल। नेक्स्ट है nickel iron cell, Edison cell भी बोल सकते बोलते हैं इसको। इसका वोल्टेज 1.35 वोल्ट होता है। इलेक्ट्रोलाइट के ओ एच, एनोड और कैथोड की रिएक्शन ये दोनों होती है। और same to same nickel cadmium cell है, वोल्टेज भी सेम ही रहता है लगभग। यहाँ पे निकल आयरन की जगह पे क्या आएगा, निकल कैडमियम आ जाएगा, सॉरी, है ना। नेक्स्ट आता है अपने पास H two O two cell. H two O two cell में जो इलेक्ट्रोलाइट है वो के ओ एच है, एनोड और कैथोड की रिएक्शन ये दोनों हैं और इसकी एफिशिएंसी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट रहती है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये जो ELECTROCHEMISTRY चैप्टर है ये ख़त्म होता है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ वापस हाजिर होंगे, तब तक के लिए thank you.